ज़्यादातर लोग अपनी blood test report समझ नहीं पाते। ये video आपको हेल्प करेगा। ये है डॉक्टर लाल पैथ लैब की ब्लड report, India की सबसे बड़ी लैब। लाखों लोग रोज blood test करवाते हैं, पर जैसे ही report मिलती है सबसे पहले क्या करते हैं? गूगल। हाई TSH का क्या मतलब होता है? लिवर एंजाइम्स बड़े हैं, इसका क्या करें? creatinine हाई हो गया, क्या ये किडनी फेलियर है? मैं हूं Dr Arjun Sabharwal, एक kidney specialist, और आज मैं आपको आपकी ब्लड report समझाऊंगा, चाहे वो थायरोकेयर से हो, डॉक्टर लाल पैथ लैब या मेट्रोपोलिस या कोई भी और लैब हो, report का फॉर्मेट सिमिलर ही होता है। आज हम स्पेसिफिकली थ्री blood test को देखेंगे, thyroid function test, liver function test और kidney function test. तो चलिए शुरू करते हैं। इन report के हर एक डिटेल में हम जाएंगे और ये भी समझाऊंगा कि लो और हाई का क्या मतलब होता है। सबसे पहले बात करते हैं Thyroid Function Test की। आपकी report में तीन रीडिंग्स होती हैं, TSH मतलब thyroid stimulating hormone, free T4 और फ्री T3। अगर आप चाहें तो video को पॉज कर सकते हैं और अपनी report ला सकते हैं ताकि आप हर पॉइंट को अपनी report के साथ कंपेयर कर सकें। पहले बात करते हैं नॉर्मल रेंज की। आपका TSH 0.27 to 4.20 होना चाहिए, T4 0.93 to 1.7 और T3 2 to 4.4। अगर आपका TSH 4.5 से ज़्यादा है तो इसका क्या मतलब है, और अगर आपका T3 T4 है तो इसका क्या मतलब है? ये दोनों कॉम्बिनेशन हमें बताती हैं कि आपको हाइपोथायरॉयडिज्म हो सकता है। अब आप सोच रहे होंगे ये क्या है। हाइपोथायरॉयडिज्म मतलब कि आपका Thyroid ग्लैंड काम नहीं कर रहा। Thyroid एक छोटा सा ग्लैंड होता है हमारे नेक में जो मेटाबॉलिज्म कंट्रोल करता है, एक तरीके से बॉडी का इंजन है। India में वन आउट ऑफ टेन लोगों को Thyroid का इशू है और विमेन में ये मच मोर कॉमन है। अभी भी मेजॉरिटी पीपल अनडायग्नोज रहते हैं फ्रॉम Thyroid प्रॉब्लम्स और ये एक बड़ा सिंपल और इजीली डायग्नोज टेस्ट है। हाइपोथायरॉयडिज्म के क्या सिम्टम्स होते हैं? थकान या कमजोरी one of the most common signs है ऑफ हाइपोथायरॉयडिज्म, और कई लोग इसको इग्नोर करते हैं। कई लोग सोचते हैं कि ज़्यादा काम कर लिया इससे इसलिए हो रहा है, पर ये एक सिंपल blood test आपको बता सकता है कि आपको Thyroid की प्रॉब्लम है या नहीं। अगर अब तक video अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर करें। अगर हम ट्रीटमेंट की बात करें तो क्या करना चाहिए? अगर आपका TSH 10 से ऊपर है और आपको ये सिम्टम्स हैं तो मेरे हिसाब से आपको दवाई लेनी शुरू करनी चाहिए। दवाई कौन सी होती है? दवाई का नाम है लीवोथायरॉक्सिन और ये हम छोटे डोज पे शुरू करते हैं, फिर इसको हम अप टाइट्रेट करते हैं। अब बात करते हैं अगर आपका लेवल 4.5 टू 10 है फिर क्या करना चाहिए? अगर सिम्टम्स दिख रहे हैं तो ट्रीटमेंट शुरू करें। TSH के बारे में एक चीज़ याद रखें, TSH बार बार बदल सकता है, इसलिए हम बोलते हैं कि हर सिक्स टू एट वीक्स में रिपीट कराना चाहिए। ट्रीटमेंट की जैसे मैंने बात की थायरॉक्सिन हार्मोन है, मैं आपको video में बता रहा हूँ बट doctor को ही प्रिस्क्राइब करना चाहिए। आप सोच रहे होंगे video में भी सुना है, गूगल भी यही बोलता है, फार्मेसी में भी जाके आराम से मिल जाती है, तो मैं खुद क्यों नहीं खा सकता? इसका रीज़न यही है कि जब आप Thyroid की दवाई शुरू करते हैं डोज को एडजस्ट करना पड़ता है हर छः हफ्ते में, क्योंकि हर छः हफ्ते में आपका blood test रिपीट होता है। अगर आप ज़्यादा Thyroid की दवाई ले लो तो आप हाइपर Thyroid बन सकते हो, जिसमें आपका हार्ट रेट बढ़ सकता है, घबराहट हो सकती है और weight loss और नींद भी खराब हो सकती है। अगला सवाल कई लोग पूछते हैं, क्या ये blood test फास्टिंग में कराना चाहिए? नहीं, Thyroid Function Test फास्टिंग में नहीं होता, इसका कोई रिलेशनशिप नहीं है खाने से। बट अगर आप मेडिकेशन ले रहे हो और blood test कराओ तो blood test डोज से पहले कराना चाहिए। कभी-कभी कुछ कंडीशन में Thyroid Function Test अब नॉर्मल आ सकता है, जैसे आपको बुखार हुआ, आपने अपने सारे blood test कराए, बट आपने Thyroid का भी टेस्ट करा लिया। इसमें मैं रेकमेंड करूंगा कि आप Thyroid Function Test रिपीट कराइए और इन रीडिंग्स पे दवाई ना शुरू करें, क्योंकि जब कोई बीमारी होती है तो Thyroid Function Test बढ़ा हुआ आ सकता है या कम आ सकता है। प्रेगनेंसी में या कुछ मेडिसिन अगर आप ले रहे हो तो उसके साथ भी रिपोर्ट गलत बता सकती है। होपफुली आपको ये समरी अच्छी लगी हो Thyroid Function Test के बारे में। अब अगली बार जब आप रिपोर्ट पढ़ेंगे आपको समझ आ जाएगा कि क्या रीडिंग है और इसका क्या मतलब है। दो तरीके के Thyroid प्रॉब्लम्स होते हैं, हाइपोथायरॉयड और हाइपरथायरॉयड। हाइपोथायरॉयड की हमने बात की, इसमें आपका TSH level बढ़ जाता है, T3 T4 कम हो जाता है। और इसमें सिम्टम्स की बात करें तो थकावट सबसे कॉमन सिम्टम है और वेट गेन हो सकता है। अगर हम हाइपर Thyroid की बात करें तो एकदम उल्टा होता है, आपका TSH कम हो जाता है और T3 T4 बढ़ जाता है। इसमें सिम्टम्स weight loss हो सकता है, बाल थिन हो जाते हैं, भूख ज़्यादा लग सकती है। आप, आप ये देखेंगे कि आपको घबराहट हो रही है, स्वेटिंग ज़्यादा हो रही है या कभी-कभी दिल की धड़कन भी बढ़ जाती है। ट्रीटमेंट अगर हम हाइपर Thyroid की बात करें तो इसका ट्रीटमेंट अलग है, हाइपोथायरॉयड जितना ईजी नहीं है। हाइपर Thyroid के लिए या फिर ज़्यादा Thyroid के लिए आपको एक स्पेशलिस्ट को दिखाना चाहिए। स्पेशलिस्ट कौन होगा? वो एक मेडिकल डॉक्टर होगा या फिर एक एंडोक्रिनोलॉजिस्ट होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, liver function test यानी कि LFT। अगर आप चाहो तो वीडियो पॉज करके अपनी LFT की रिपोर्ट ले आओ और फिर हर एक लेवल को हम साथ में देख सकते हैं। इसमें क्या आता है? ALT जिसका नाम है SGPT, AST जिसको SGOT भी बोलते हैं, ALP, bilirubin, ये तीन तरीके के होते हैं, टोटल, डायरेक्ट, इनडायरेक्ट, फिर एल्ब्यूमिन और टोटल प्रोटीन। अब ALT या SGPT की बात करते हैं। ये नॉर्मल वैल्यू है 5 टू 40, जैसे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। अगर ये बढ़ा हुआ हुआ तो क्या मतलब है? ये one of the first sign हो सकता है फैटी लिवर का। फैटी लिवर क्या है? फैटी लिवर India में बहुत कॉमन है। मेरे हिसाब से करोड़ों लोगों को फैटी लिवर है और रिसर्च भी यही बोलती है। फैटी लिवर क्यों हो रहा है? हमारी लाइफस्टाइल की वजह से। हम बहुत ज़्यादा सेडेंट्री लाइफस्टाइल ले रहे हैं, पूरे दिन डेस्क जॉब कर रहे हैं या पूरे दिन ऑफिस में रहते हैं, हमारा वॉकिंग कम हो चुका है, ट्रैवल भी हमारा बैठ के हो रहा है और हमारे खाने में ज़्यादा ऑयल एंड फैटी खाना हो गया है। इसकी वजह से लिवर में जाके फैट जमा हो जाता है और फैटी लिवर हो सकता है। आप सोच रहे होंगे कि इसमें और वेट बढ़ने में क्या फ़र्क है? बहुत फ़र्क है। लिवर फेलियर हो सकता है फैटी लिवर से। लिवर फेलियर का लीडिंग कॉज India में पहले अल्कोहलिक लिवर डिजीज था, बट अब फैटी लिवर डिजीज हो रहा है या non alcoholic fatty liver disease. इसमें फर्स्ट स्टेज में फैट डिपॉजिट होता है लिवर में जाके और धीरे धीरे अगर इसको ठीक नहीं किया गया तो लिवर फेल भी हो सकता है। एक गुड न्यूज़ है, ये अर्ली स्टेजेस में रिवर्सिबल है और इसी के बारे में मैं आपको आगे थोड़ा बताना चाहता हूँ। अगर आपने अपनी लाइफस्टाइल को चेंज किया, एक्सरसाइज करना शुरू कर दिया, weight loss किया, फास्टिंग जैसी चीज़ें की जिसमें आप कुछ घंटे खाओगे और majority of the time fast करोगे, तो फैटी लिवर रिवर्स किया जा सकता है। मैंने फास्टिंग पे पूरी वीडियो बनाई है जो आप ऊपर चेकआउट कर सकते हो। नेक्स्ट चीज मैं बात करना चाहता हूँ बिलीरुबिन के बारे में। नॉर्मल होता है 0.2 टू 1.2, ज़्यादा हुआ तो जॉन्डिस हो सकता है, मतलब कि पीले पड़ सकते हो आप। आपकी आईज में अगर आप चेक करो येलोइश डिस्कलरेशन हो सकता है, यूरिन डार्क हो सकता है। इसी टाइम पे अगर आप अपना liver function test चेक कराओ और बिलीरुबिन बढ़ा हुआ है तो मतलब कि कोई प्रॉब्लम है। अब डायरेक्ट बिलीरुबिन क्या होता है? अगर डायरेक्ट बिलीरुबिन बढ़ा हुआ है मतलब कि कोई ब्लॉकेज है लिवर या फिर उसके आसपास कोई ऑर्गन में ब्लॉकेज है। अगर इनडायरेक्ट बढ़ा हुआ है तो इसका मतलब है कि ब्लड सेल्स ब्रेक डाउन कर रहे हैं। पहली चीज आपको क्या करानी चाहिए अगर आपका एएलटी बढ़ा हुआ है और बिलीरुबिन बढ़ा हुआ है? फर्स्ट थिंग जो आपको कराना चाहिए, जो कि बहुत कॉमनली हो सकता है और बहुत रेडिली अवेलेबल है, वो है लिवर अल्ट्रासाउंड। ये एक नॉन इन्वेसिव टेस्ट है जिसमें बेसिकली आप देख सकते हैं कि लिवर का स्ट्रक्चर कैसा है और लिवर पे अगर कोई डैमेज हुआ है, कितना डैमेज हुआ है। ये बहुत सस्ते में हो जाता है और अगर आप एक अच्छी जगह से कराएं तो रिपोर्ट भी बहुत एक्यूरेट देती है। लिवर अल्ट्रासाउंड से आपको ये पता चल सकता है कि क्या आपको फैटी लिवर है, क्या आपका गॉल ब्लैडर में कोई प्रॉब्लम है, क्योंकि कभी-कभी गॉल ब्लैडर में प्रॉब्लम हो तो उससे भी liver function test खराब निकल सकते हैं। तीसरे टेस्ट की बात करें इसमें तो एल्ब्यूमिन। एल्ब्यूमिन लेवल 3.5 टू 5 नॉर्मल होता है। अगर लो है तो ये इंडिकेट करता है क्रॉनिक लिवर डैमेज या प्रोटीन लॉस। एल्ब्यूमिन बॉडी का एक स्पॉन्ज होता है, अगर आपका एल्ब्यूमिन लो हो जाए तो बॉडी में सूजन आ सकती है। ये हम किडनी पेशेंट्स में भी देखते हैं। एएलपी क्या होता है? अगर एएलपी हाई है मतलब लिवर, बोन्स, बाइल डक्ट या किसी में भी ब्लॉकेज हो सकती है। ये टेस्ट कुछ आपको स्पेसिफिकली नहीं बता रहा, बट ये बता सकता है कि अंडरलाइंग बॉडी में कोई कंडीशन चल रही है। कई कैंसर पेशेंट में भी एएलपी बहुत हाई होता है। तो अगर आपका एएलपी परसिस्टेंटली हाई है तो इसको इग्नोर मत करो, इसको भी जाके चेक करवाओ। मैंने पहले फैटी लिवर की बात करी। फैटी लिवर में मैंने बोला कि एएलटी एएसटी से ज़्यादा होगा, अल्ट्रासाउंड पे आपको ग्रेड वन या ग्रेड टू फैटी लिवर दिखेगा। मोस्टली ये साइलेंट होता है। कौन से कॉमन कॉजेज है? हमने ओबिसिटी की बात करी, बट डायबिटिक्स में भी ये बहुत कॉमन है। अगर आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है तो भी आपको ये दिख सकता है, और अगर आपका वेट भी बढ़ा हुआ है और, और आप अल्कोहल मॉडरेट या एक्सेसिव अमाउंट में लेते हैं तो भी आपको फैटी लिवर दिख सकता है। ट्रीटमेंट की बात मैंने पहले भी की थी, 45 मिनट्स वॉक, weight loss और अल्कोहल शुगर ड्रिंक्स को अवॉइड करो। Liver function test और अल्ट्रासाउंड आपको हर छः महीने में रिपीट कराना चाहिए अगर आपका liver function test खराब निकला है। अगर आपको फैटी लिवर है तो एवरी सिक्स मंथ्स आपको अल्ट्रासाउंड कराना चाहिए ये देखने के लिए कि ये रिवर्स हो रहा है नहीं हो रहा। एक बार फैटी लिवर रिवर्स हो जाए, आप weight loss कर लो तो फिर एक या दो साल में एक अल्ट्रासाउंड कराइए। अब बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, kidney function test. इसमें क्या क्या आते हैं? Creatinine, urea, eGFR, sodium, potassium और यूरिक एसिड। ये कुछ कॉमन टेस्ट हैं जो kidney function test में आते हैं, जिसको हम KFT भी बोलते हैं। क्रिएटिनिन की अगर हम बात करें तो मेन में 0.7 टू 1.3 नॉर्मल है, विमेन में 0.6 टू 1.1 मिलीग्राम्स पर डीएल नॉर्मल है। अगर ज़्यादा है, इसका क्या मतलब है? क्या आपको किडनी फेलियर है? क्या आपकी किडनी में प्रॉब्लम है? अब ये मेरी स्पेशलिटी है तो इसके बारे में मैं थोड़ा अच्छे से बताना चाहता हूँ, इवन दो मैंने काफ़ी वीडियोस बनाई है क्रिएटिनिन और eGFR के बारे में। आप सोचिए किडनी एक फिल्टर की तरह है, हमारे बॉडीज के सारे टॉक्सिन्स जो हमारी बॉडी नॉर्मली भी बनाती है वो इसको बाहर निकालता है यूरिन के थ्रू। अगर किडनी में डैमेज हो तो आपका क्रिएटिनिन बढ़ सकता है। बट अगर हम क्रिएटिनिन की बात करें, ये 100% एक्यूरेट नहीं है किडनी के लिए, क्योंकि ये हमारे डाइट, हमारे मसल मास और एज के हिसाब से अलग-अलग रीडिंग दे सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई आदमी जिम जाता है और बहुत मस्कुलर है, अगर वो क्रिएटिनिन सप्लीमेंट्स ले रहा है तो उसका क्रिएटिनिन बढ़ा हुआ आएगा। इसका ये मतलब नहीं है कि उसको किडनी डिजीज़ है, बट इसका ये मतलब है कि उसकी बॉडी ज़्यादा क्रिएटिनिन प्रोड्यूस कर रही है और किडनी में वो दिख रहा है। इन सिचुएशन में आपको कौन सा blood test कराना चाहिए? सिस्टैटिन सी नाम का एक blood test आता है जो आपको ज़्यादा एक्यूरेट रिजल्ट दे सकता है अबाउट योर किडनी फंक्शन. मैंने सिस्टैटिन सी पे एक पूरी वीडियो बनाई है जो आप चेकआउट कर सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड है कि कब आपको सिस्टैटिन सी कराना चाहिए और कब आपको क्रिएटिनिन लेवल कराना चाहिए। दूसरी चीज़ की बात करते हैं eGFR। ये किडनी का वर्किंग परसेंटेज है। ये आपको बताता है कि किडनी कितने परसेंट पे काम कर रही है। नॉर्मली आपका eGFR 90 से ऊपर होना चाहिए। अगर आप यंग हैं, हेल्दी है, तो कभी-कभी उससे भी ज़्यादा होता है, बट लैब रिपोर्ट्स में 90 से ज़्यादा दिखाता है, कभी-कभी 60 से ज़्यादा दिखा देते हैं। अगर आपका eGFR 60 से नीचे है तीन मंथ लगातार, ये नहीं कि आपने एक रीडिंग कराई और 60 से कम है, उसके बाद आपने एक और रीडिंग कराई और फिर भी कम आ रहा है, इसका मतलब है कि आपको chronic kidney disease का साइन हो सकता है। अगेन, पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, पता करने की ज़रूरत है कि ये क्यों हुआ है और इसके बारे में मैं आगे बताऊंगा। यूरिया की बात करें तो नॉर्मल 15 टू 40 होता है, ज़्यादा हो गया तो मतलब डिहाइड्रेशन या किडनी का इशू। सोडियम मतलब सॉल्ट, 135 टू 145 नॉर्मल है। कई लोगों में 132, 133 भी आता है, उसमें पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। कई दवाइयाँ सोडियम कम करती हैं, कई ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ से सोडियम कम होता है। अगर आप डिहाइड्रेट हो जाओ, फॉर एग्जांपल आपको वॉमिटिंग हो गई या डायरिया हो गया, तो भी आपका सोडियम कम या ज़्यादा हो सकता है depending on how your body is reacting. Potassium की बात करें तो ये 3.5 टू 5.5 होना चाहिए। ज़्यादा हुआ तो डेंजरस हो सकता है। अगर आपका पोटेशियम 6 या 6.5 से ज़्यादा आ रहा है ब्लड report में तो इमीडिएटली हॉस्पिटल जाइए ताकि वो देख सके आप कौन सी दवाइयाँ ले रहे हैं और अगर आपको ट्रीटमेंट चाहिए तो ट्रीटमेंट दे सकें, क्योंकि high potassium is life threatening. अगर हम सिम्टम्स की बात करें हाई पोटेशियम की तो सबसे कॉमन है मसल क्रैम्प्स। उसके बाद डेंजरस सिम्टम्स आते हैं जैसे हार्ट पैल्पिटेशन, मतलब कि दिल की धड़कन बहुत तेज़ हो जाना, और वेरी रेयरली डेथ भी हो सकती है अगर पोटेशियम बहुत ज़्यादा हाई है। अब यूरिक एसिड की बात करते हैं। ये एक बहुत ही कॉमन सवाल है जो पेशेंट्स पूछते हैं। नॉर्मल वैल्यू आपकी 3.5 टू 7.2 है। कुछ labs में ये 6.5 या 7.5 तक जाती है, हर लैब की अलग रेंज होती है। ज़्यादा हुआ तो गाउट या किडनी स्टोन्स का रिस्क है। गाउट क्या होता है कि आपके हड्डियों में या फिर आपके जॉइंट्स में बहुत दर्द होना। सबसे कॉमन है टो में, ग्रेट टो में, पैर में सूज जाना या लाल हो जाना, उसको हम गाउट का अटैक बोलते हैं। यूरिक एसिड तभी बढ़ता है अगर आप ज़्यादा रेड मीट ले रहे हो या फिर आपको किडनी डिजीज़ है। इसका ट्रीटमेंट क्या है? एक दवाई है जिसका नाम है एलोप्यूरिनॉल। अगर आपको गाउट का अटैक आ रहा है और आपका यूरिक एसिड 8-9 है तो मैं रेकमेंड करूंगा 100 मिलीग्राम्स वंस ए डे आप शुरू करें अपने डॉक्टर से पूछ के, और इसको आप टाइट्रेट करते रहे या फिर डोज बढ़ाते रहें जब तक यूरिक एसिड कम नहीं होता और गाउट के अटैक आने बंद नहीं होते। एलोप्यूरिनॉल के अलावा एक और दवाई है जिसका नाम है फेबुक्सोस्टैट। इसके बारे में भी मैंने बात करी है वीडियो में, वो आप ऊपर चेकआउट कर सकते हैं। अगर मैं आपको एक जनरल टिप दूं कि कैसे आपको अपनी किडनी को प्रोटेक्ट करना है तो मैं तीन चीज़ें बोलना चाहता हूँ। Blood pressure and sugar, leading cause of kidney disease world wide. इन दोनों को कंट्रोल करिए, आपकी किडनी अपने आप इंप्रूव होगी। पेन किलर्स जैसे आइबुप्रोफेन 3-4 दिन के लिए ठीक है, बट लॉन्ग टर्म में they can damage your kidneys very badly to a stage where they are irreversible. So ज़रा सोच के ये दवाइयाँ खाइए। अगर प्रोटीन की बात करें, ये कॉन्ट्रोवर्शियल टॉपिक है। मेरे हिसाब से 1 ग्राम टू 1.5 ग्राम्स पर केजी पर बॉडी वेट आप प्रोटीन ले सकते हैं अगर आप यंग हैं और पानी का इंटेक आपका ज़्यादा है। अगर आपको किडनी डिजीज़ है तो आपको प्रोटीन इंटेक थोड़ा लिमिट लेना चाहिए, 0.8 टू 1 ग्राम CKD 3, CKD 2 में। 4 में हम और कम कर देते हैं, 0.6 टू 0.8 ग्राम्स पर केजी बॉडी वेट, और CKD 5 में not on dialysis 0.6 grams per kg body weight. On dialysis you have to increase your protein intake to 1 gram to 1.2 grams per kg body weight, because in dialysis you lose protein. अब मैंने आपको बताया था कि जब मैंने क्रिएटिनिन और eGFR की बात करी तो क्या करना चाहिए अगर आपका क्रिएटिनिन बढ़ा हुआ आया हो। पहली चीज़ है, प्लीज़ एक नेफ्रोलॉजिस्ट को दिखाइए।
अगर आप किसी नॉर्मल डॉक्टर के पास जाते हैं, हो सकता है उनकी नॉलेज बहुत अच्छी है अबाउट kidney disease, बट जो नए अपडेट्स हो रहे हैं किडनी वर्ल्ड में शायद उसके बारे में उनको ना पता हो। तो आई वुड रिकमेंड प्लीज़ एक नेफ्रोलॉजिस्ट को दिखाइए जो कि kidney specialist होते हैं। वो आपके सिंपल टेस्ट करेंगे। पहले वो आपका यूरिन चेक करेंगे, अगर आपके यूरिन में प्रोटीन है या ब्लड आ रहा है तो वो उसके बेस पे आगे टेस्ट करेंगे। एक नेफ्रोलॉजिस्ट स्टेप वाइज आपको बताएगा कि नेक्स्ट चीज़ क्या करनी है। कोई भी मैजिकल दवाई से आप एक दिन में अपनी किडनी को रिवर्स नहीं कर सकते, बट अगर आपने अंडरलाइंग कॉज को पता कर लिया तो हाई चांसेस हैं कि आप उसको उधर रोक सकते हैं और कई केसेस में इम्प्रूव भी कर सकते हैं। तो प्लीज़ एक नेफ्रोलॉजिस्ट को दिखाइए जो स्टेप वाइज आपको गाइड कर सकें और बता सके कि आपके लिए नेक्स्ट स्टेप क्या है। तो दोस्तों अब आप समझ गए thyroid function test स्लो का क्या मतलब है, फास्ट का क्या मतलब है, LFT में लिवर ठीक से काम कर रहा है या नहीं कर रहा, और किडनी के बारे में हमने काफ़ी डिटेल में बात की है। मेरे चैनल में किडनी के ऊपर बहुत वीडियोस हैं जो आप चेकआउट कर सकते हो। अगर आप कंफ्यूज होते हो जब blood test report मिलती है तो नीचे कमेंट करिए। अब गूगल पे मत जाइए, इस वीडियो को बुकमार्क करिए और लोगों के साथ शेयर करिए। कमेंट करके बताइए नेक्स्ट वीडियो में आप क्या समझना चाहते हैं, CBC, vitamin D, lipid profile या शुगर रिपोर्ट। इस वीडियो को लाइक करें, व्हाट्सएप पे फैमिली के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी अपनी रिपोर्ट के बारे में समझ आए, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मैं हूं Dr. Arjun Sabharwal और आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। नमस्ते।